तो स्वागत है साथियों आपका अपने YouTube channel Student Saathi में। जैसा कि हम लोगों का जीके जीएस का जो सिलसिला था वो कंटिन्यूअसली चल रहा था और उसी सीरीज को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। पहले वाले सीरीज में हम लोगों ने India and its neighbour, introduction to India, astronomy का हम लोगों ने कंप्लीट टेस्ट पेपर देखा। डिस्क्रिप्शन में पूरे कंप्लीट प्लेलिस्ट का हम लोग लिंक डाल देंगे। और ये जो भी सीरीज अभी चलाया जा रहा है, ये आगामी जो भी परीक्षाएं होने वाली है, बिहार की हो या बिहार के बाहर की हो, अगर बिहार सुपर टेट की बात करें या बीपीएससी की बात करें या अदर एग्जामिनेशंस के लिए बहुत हेल्पफुल है। तो आज है टेस्ट नंबर फोर है ये, यहाँ पे टेस्ट नंबर थ्री प्रिंट हो गया एक्चुअली, ये आपका टेस्ट नंबर फोर है। और आज हम लोग बात करेंगे gandhi era के बारे में, यानी कि गाँधी युग के बारे में। तो गाँधी युग से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आते हैं एग्जामिनेशन में, उन सबको हम लोग यहाँ पे देखेंगे और एक एक क्वेश्चन हर अलग अलग डायमेंशंस में हम लोग हर एक क्वेश्चंस को चेक करेंगे, हर एक क्वेश्चंस पे हम लोग चर्चा करेंगे जो हर एग्जामिनेशन में लगभग पूछा भी जाता है। तो आइए बिना देर किए हुए क्वेश्चन नंबर वन से हम लोग शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आ रहा है आपके सामने, दांडी यात्रा कितने दिन तक चली थी? आपके सामने ऑप्शन है ए बीस दिन, बी चौबीस दिन, बी बीस दिन, ए दस दिन, सी चौबीस दिन या डी तीस दिन। तो ये दांडी यात्रा हम लोग सभी को पता है कि अंग्रेजों द्वारा जो सॉल्ट टैक्स लागू कर दिया गया था उसके लिए दांडी यात्रा निकाली गई थी महात्मा गांधी द्वारा। और ये दांडी यात्रा अगर बात की जाए तो कहां से कहां तक अगर चली थी, इसके बारे में अगर हम लोग बात कर ले एक बार, तो दांडी यात्रा से रिलेटेड जो भी डायमेंशन है सब पे हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेंगे। तो दांडी यात्रा जो है साबरमती आश्रम, साबरमती आश्रम से चली थी कहां तक? तो ये चली थी दांडी तक। और ये कब से स्टार्ट हुआ था? तो 12 मार्च 1930, और ये चला था कब तक? तो 6 अप्रैल 1930 तक ये पूरा यात्रा चला था। लगभग इसमें आ, लगभग मैं बोलूंगा कहीं कहीं पे तीन सौ पचासी किलोमीटर बताया जाता है, कहीं कहीं पे 388 किलोमीटर बताया जाता है। तो ये लगभग हम लोग मानेंगे इतना इतना लॉन्ग ये यात्रा था। टोटल कितने दिन तक चला था? तो टोटल 24 डेज तक ये यात्रा चली थी। तो इससे रिलेटेड हम लोगों ने हर फैक्ट्स को देख लिया। साबरमती आश्रम से, यानी कि साबरमती के संत तूने कर दिया कमाल, जो हम लोग अक्सर सुनते आते हैं। तो दांडी यात्रा आपकी साबरमती आश्रम से चली थी दांडी तक के लिए। 12 मार्च 1930 में ये दांडी यात्रा शुरू हुई थी और ये चली थी 6 अप्रैल 1930 तक। नमक के कानून, सॉल्ट टैक्सेस के अगेंस्ट में ये था। इसमें आ, समुद्र के नमक से जो है आ, नमक को बनाया जा रहा था, नमक का कन्वर्ट किया जा रहा था। मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सॉल्ट बेसिकली इसमें था, जिसमें गांधी जी तीन सौ अठासी किलोमीटर लगभग पैदल चले थे। और कहां से कहां तक? तो साबरमती आश्रम से लेके दांडी तक चले थे नमक कानून के विरोध में। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड, हर डायमेंशन को हम लोग देखेंगे। तो दांडी यात्रा कितने दिन तक चली थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका दांडी यात्रा 24 दिनों तक चली थी, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा साथियों, सारे क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, सारा इंपॉर्टेंट है। और ये जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे रखे गए हैं इस टेस्ट पेपर में, अराउंड हमको लगता है कि 36-38 क्वेश्चंस होंगे, और ये सारे क्वेश्चंस लगभग हर एग्जामिनेशन में गांधी युग से जो जो क्वेश्चन पूछा गया है मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया से, उसमें ये सारे क्वेश्चंस आ ही आए हैं, और कई तो ऐसे हैं जो बहुत बार रिपीट भी होते हैं। तो 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कहां से शुरू किया था? ऑप्शन इसमें A Wardha, B Dandi, C Sevagram, D Sabarmati. तो इसका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा दांडी, ठीक है। 1930 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन, जिसको हम लोग सिविल डिसोबियंस मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं, वो कहां से शुरू किया गया था? तो दांडी से शुरू किया गया था। एक बार हम लोग सविनय अवज्ञा आंदोलन के जो भी डायमेंशन है उसको देख लेते हैं। सविनय अवज्ञा आंदोलन को हम लोग सिविल डिसोबियंस मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं साथियों। और ये सिविल डिसोबियंस मूवमेंट की अगर बात की जाए तो इसमें क्या था कि बेसिकली हम लोग आ, जो भी भारतीय नागरिक थे वो अंग्रेजों के कानून का विरोध कर रहे थे, ठीक है। तो इसको हम लोग ऐसे भी बोल सकते थे, that was it was an active professed active professed refusal of a citizen to obey certain laws and commands, ठीक है। तो यहाँ पे जो है सिविल डिसोबियंस मूवमेंट बेसिकली क्या था, तो इसमें आ, लोग जो है अंग्रेजों के जो भी कमांड और जो भी कानून थे उसका विरोध कर रहे थे, बट बहुत ही शांतिपूर्वक ढंग से, ठीक है। आ, इसमें अहिंसा की अहिंसा को जो है तरजीह दी गई थी, हिंसा का इसमें कोई जगह नहीं था, ठीक है। तो इसको हम लोग सिविल डिसोबियंस मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं। किसको? सविनय अवज्ञा आंदोलन को। तो ये कहां से शुरू हुआ था? तो दांडी से इसकी शुरुआत हुई थी। महात्मा गांधी भारत में पहला सत्याग्रह था। महात्मा गांधी का भारत में पहला सत्याग्रह कौन सा था? यहाँ पे ऑप्शन है आपके सामने अहमदाबाद, बारदोली, चंपारण या खेड़ा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों चंपारण। चंपारण सत्याग्रह किस चीज के अगेंस्ट था? चंपारण, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चंपारण सत्याग्रह वाज अगेंस्ट the Tinkathia. Tinkathia के अगेंस्ट में चंपारण सत्याग्रह चलाया गया था। इसमें बेसिकली जो लॉ था उसके बारे में भी हम लोग आगे क्वेश्चंस के माध्यम से देखेंगे हर एक चीज को। तो क्वेश्चन नंबर फोर में अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो दक्षिण अफ्रीका पेन गिर गया। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था? क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम क्या था, तो इसका नाम था इंडियन ओपिनियन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर होगा, ऑप्शन है आपके सामने Navjivan, Indian Opinion, Harijan, African News, तो इसका करेक्ट आंसर होगा इंडियन ओपिनियन। महात्मा गांधी द्वारा प्रकाशित पत्रिका का नाम था इंडियन ओपिनियन। क्वेश्चंस ये सारे बहुत रिपीट होते हैं, कंटिन्यूअसली रिपीट होते हैं। गांधी जी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हम लोग यहाँ देख रहे हैं। गांधी जी की मृत्यु पर किसने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया? ये अक्सर देखा गया कि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस बहुत सारे आते हैं कि किसने ये स्टेटमेंट दिया, किस महापुरुष के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया। तो ये क्वेश्चन यहाँ पे है कि महात्मा गांधी की मृत्यु पर किसने कहा कि हमारे जीवन से प्रकाश चला गया, तो ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। किस कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी? श्यामलदास कॉलेज भावनगर, धर, धर्मेंद्र सिंह जी कॉलेज राजकोट, गुजरात कॉलेज अहमदाबाद, बहाउद्दीन कॉलेज जूनागढ़। तो इसका करेक्ट आंसर होगा श्यामल दास कॉलेज भावनगर। ये कहाँ? गुजरात में है। ये कहाँ है? तो ये गुजरात में है। हर एक डायमेंशंस पे जो चर्चा होगी वो हम लोग यहाँ पे देख रहे हैं। गांधी युग से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं। बिहार में तिनकठिया पद्धति के तहत कितने भाग पर नील का खेती करना अनिवार्य था? देखो तिनकठिया क्या था उसके बारे में भी हम लोग चर्चा कर ले रहे हैं यहाँ पे। तो इसमें क्या था ना कि आपको फोर्सफुली नील की खेती करवाई जा रही थी। नील की खेती करवाने के बाद क्या होता ना कि जमीन बंजर हो जाता है, उस पर फिर कोई दूसरा प्रोडक्शन नहीं हो पाता है। तो इसके अगेंस्ट में थे किसान, क्योंकि उनकी जमीन उनसे छीनी जा रही थी अगर देखा जाए इनडायरेक्ट फॉर्मेट में। तो, तो बिहार में तिनकठिया इसी पद्धति के लिए चंपारण सत्या, इसी पद्धति के अगेंस्ट में चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी। तो बिहार में तिनकठिया पद्धति के तहत कितने भाग पर नील की खेती करना अनिवार्य था? तो ये आपका जो है बीस तिहाई, बीस तिहाई भाग पे आपके नील की खेती करना अनिवार्य था तिनकठिया पद्धति के तहत। बीस तिहाई मतलब आपका अगर लैंड है तो उसका बीस तिहाई आपको उस पे नील की खेती करना अनिवार्य था। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। गांधी जी ने किस सत्याग्रह में सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था? गांधी जी ने किस सत्याग्रह में सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था? तो ये आपका चंपारण सत्याग्रह में किया गया था। ठीक है, कहां पे किया गया था? तो चंपारण सत्याग्रह में किया गया था। किसका? सविनय अवज्ञा का प्रयोग कहां किया गया था? तो चंपारण सत्याग्रह में पहली बार किया गया था। गांधी जी अफ्रीका में कितने वर्ष रहे थे? ये भी क्वेश्चंस कई बार देखा गया एग्जामिनेशन में। ऑप्शन है आपके सामने 26 वर्ष, 21 वर्ष, 16 वर्ष, 15 वर्ष। तो इसका करेक्ट आंसर 21 वर्ष हो जाएगा बी। गांधी जी ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के एकमात्र किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? एकमात्र वो अधिवेशन था जिसकी प्रेसिडेंसी गांधी जी ने की थी। तो वो क्वेश्चन आपके सामने है। ऑप्शन आपके सामने 1912 बांकीपुर, 1924 बेलगांव, 1907 सूरत, अठारह सौ इक्यानवे नागपुर।
तो इसका करेक्ट आंसर साथियों 1924 बेलगांव। ठीक है, 1924 बेलगांव वाला जो अधिवेशन था इंडियन नेशनल कांग्रेस का, उसका अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो गांधी जी ने की थी। और ये एकमात्र ऐसा अधिवेशन था जिसकी अध्यक्षता, जिसकी प्रेसिडेंसी गांधी जी ने की थी। Moving on to the next question, किस घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? किस घटना के बाद असहयोग आंदोलन, असहयोग आंदोलन छिड़ा हुआ था पूरे भारतवर्ष में। ठीक है, जितने भी आंदोलन थे सबका मूल उद्देश्य यही था कि अंग्रेजों को भारत से भगाना। तो असहयोग आंदोलन था जिसको हम लोग नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के नाम से भी जानते हैं, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट। इसमें जो मिडिल क्लास जो लोग थे और जो वर्कर क्लास के लोग थे उनका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान था इस पूरे मूवमेंट में, और आज़ादी में भी कहीं ना कहीं ये बहुत ही इम्पैक्ट दे रहा था। लेकिन किस घटना, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था, किस घटना के बाद गांधी जी ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट यानी कि असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल, ये स्टेटमेंट, ये जो वर्ड है इसको हम लोगों को दिमाग में बैठा लेना है, हिमालय जैसी भूल बताई थी। तो चौड़ी चौरा, खेड़ा सत्याग्रह, नागपुर सत्याग्रह, राजकोट सत्याग्रह। तो इसका करेक्ट आंसर होगा चौड़ी चौरा सत्याग्रह। चौड़ी चौरा, चौड़ी चौरा इसका करेक्ट आंसर होगा। बेसिकली चौड़ी चौरा कांड में क्या था कि चौड़ी चौरा एक गोरखपुर में जगह का नाम है, एक थाना हुआ करता था। तो पुलिस, ये क्वेश्चन भी आपका पूछा गया था बीपीएससी अभी रिसेंट वाले में। तो इसमें क्या हुआ था कि लोग जो है विरोध कर रहे थे कानून कानूनों के अगेंस्ट में और अंग्रेजों के अगेंस्ट में। तो वहां पे क्या हुआ कि पुलिस वालों ने ज्यादती कर दी लोगों पे, तो उसके अगेंस्ट में जो है लोगों ने उस पूरे थाने को आग के हवाले कर दिया था। इसके बाद जो है गांधी जी असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी। क्यों बताई थी? क्योंकि इसमें जो नागरिक थे जिन्होंने पार्टिसिपेशन लिया था, तो बेसिकली गांधी जी का मूल उद्देश्य यही होता था कि हम लोगों को नॉन वायलेंस के रास्ते पे चलना है। लेकिन यहाँ पे चौड़ी चौरा में क्या हुआ कि जो नागरिक थे, भारतीय नागरिक थे, उन्होंने उस पूरे थाने को आग के हवाले कर दिया। तो यहाँ पे वायलेंस हो गया था। That that is the reason why Gandhi ji ने इसको हिमालय जैसी भूल बताई थी अपने असहयोग आंदोलन को। और असहयोग आंदोलन को क्यों बताई? क्योंकि ये चौड़ी चौरा जो कांड हुआ था ये असहयोग आंदोलन के दौरान ही हुआ था। तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा चौड़ी चौरा। कारण क्या था उसको भी हम लोगों ने देख लिया। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था? तो असहयोग आंदोलन आपका जो है यहाँ पे ऑप्शन है 1918, 1920, 1921 और 1922। तो इसका करेक्ट आंसर होगा साथियों असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया था, तो इसका 1920 होगा करेक्ट आंसर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। करेक्ट आंसर इसका होगा 1920। करेक्ट आंसर will be 1920। असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया गया? तो 1920 में शुरू किया गया। किसके बुलावे पर गांधी जी अफ्रीका गए थे? अब्दुल्ला, रामचंद्र शुक्ल। रामचंद्र शुक्ल के बुलावे पे तो गांधी जी चंपारण आए थे, चंपारण सत्याग्रह के लिए, तो वो तो नहीं होगा। सेठ श्यामल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा अब्दुल्ला। अब्दुल्ला के बुलावे पे गांधी जी जो है अफ्रीका गए थे, तो Abdullah will be the correct answer.
आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में हम लोग। करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से था? दांडी असहयोग, खिलाफत, भारत छोड़ो। करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से था? तो इसका करेक्ट आंसर होगा भारत छोड़ो आंदोलन से। अंग्रेजों भारत छोड़ो, भारत छोड़ो आंदोलन से जो है करो या मरो का संबंध था। करो या मरो का संबंध भारत छोड़ो आंदोलन से था। राजकुमार शुक्ल किस गांव के निवासी थे? मुरली भड़ावा, मुरली भीत, मुरली धीर, मुरली खेड़। मुरली भड़ावा के निवासी थे। और रामचंद्र शुक्ल ही वो थे जिन्होंने गांधी जी को इनवाइट किया था चंपारण आने के लिए, तिनकठिया के विरोध में चंपारण सत्याग्रह को करने के लिए। तो गांधी जी फिर आए थे चंपारण और फिर चंपारण सत्याग्रह हम लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा है कि चंपारण सत्याग्रह कितना क्रूशियल रोल उसने प्ले किया पूरे फ्रीडम स्ट्रगल में। उसके बाद आते हैं गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से किस वर्ष लौटे थे? 1915, 1917, 1916, 1918। क्वेश्चन है गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से किस वर्ष लौटे थे? तो गांधी जी 1915 में दक्षिण अफ्रीका से लौटे थे। इससे पहले वो दक्षिण अफ्रीका में रह रहे थे। दक्षिण अफ्रीका से 1915 में गांधी जी लौटे थे। भारत छोड़ो, उनको ट्रेन से फेंक दिया गया था और उसके बाद उनके अंदर में एक और अलग जगी आज़ादी को और भारत को आज़ाद कराने के लिए। उसके बाद वो भारत आए और उसके बाद जो हम लोगों ने हिस्ट्री में पढ़ा है इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में, या फिर जो हम लोगों ने मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया में पढ़ा है, गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से किस वर्ष लौटे? 1915। भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? क्वेश्चन है भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? क्वेश्चन नंबर 17 है भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ? 9 अगस्त 1942, 10 अगस्त 1942, 15 अगस्त 1942 या 16 अगस्त 1942। इसमें एक्चुअली करेक्ट ऑप्शन ही नहीं है शायद। क्वेश्चन नंबर 17 का आ, पूछा जा रहा है भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ, तो ये दरअसल हुआ था शुरू 8 अगस्त में। हो सकता है प्रिंटिंग मिस्टेक होगी यहाँ पे। 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई। ये 9 अगस्त नहीं होगा, 8 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ था, इसकी शुरुआत हुई थी। यहाँ पे मिसप्रिंट होगा, इसको हम लोग सही कर लेंगे। 8 अगस्त इसका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं आगे। चम <clears throat> चंपारण सत्याग्रह के दौरान बिहार में गांधी जी की जान किसने बचाई थी? अभी बीपीएससी में ये क्वेश्चन पूछा गया था। अभी जो बीपीएससी अड़सठवीं का जो पीटी हुआ है उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था कि चंपारण सत्याग्रह के दौरान बिहार में गांधी जी की जान किसने बचाई थी। बहुत ही चर्चा का विषय था, क्वेश्चन थोड़ा सा अलग डायमेंशन से था। रविंद्र पाठक, बत्तख मियां, हामिद अंसारी, रामचंद्र शुक्ल। तो इसका करेक्ट आंसर होगा बत्तख मियां। बत्तख मियां कौन थे? तो बत्तख मियां जो थे वो एक आ, हलवाई थे, मतलब खाना बनाते थे। बत्तख मियां बेसिकली एक शेफ थे, खाना बनाते थे। और गांधी जी को जो है खाने में जहर देके मारने की योजना थी। गांधी जी को चंपारण सत्याग्रह के दौरान खाने में जहर देके मारने की योजना थी। And Battak Miyan was a chef, और इन्होंने उस चीज को भांप लिया था और उसके बाद उस खाने को गांधी जी को नहीं खाने दिया था। उसके बाद ये कहा गया कि बत्तख मियां ने चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी की जान बचाई थी। और योजना क्या थी? तो गांधी जी को खाने में जहर देके मारने की योजना थी। गांधी जी ने पहला जन भाषण कहाँ दिया था? बंबई में, लखनऊ में, चंपारण में, वाराणसी में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साथियों डी, वाराणसी में। भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो चैम्बरलेन। देखो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे देखा सारे इंपॉर्टेंट है और हर अलग अलग डायमेंशंस पे हम लोग सभी क्वेश्चंस को चर्चा कर रहे हैं। तो भारत छोड़ो आंदोलन के समय इंग्लैंड का प्रधानमंत्री कौन था? तो चैम्बरबेल, Chamberlain, Winston Churchill, Clement Attlee, MacDonald. तो इसका करेक्ट आंसर होगा विंस्टन चर्चिल। विंस्टन चर्चिल जो थे वो प्राइम मिनिस्टर थे इंग्लैंड के at the time of Bharat छोड़ो आंदोलन के समय में, ठीक है। Quit India movement, Bharat छोड़ो आंदोलन को हम लोग क्विट इंडिया मूवमेंट इंग्लिश में, तो कहीं कहीं पे अगर क्वेश्चन में आ जाए क्विट इंडिया मूवमेंट तो भारत छोड़ो आंदोलन उसको हम लोग समझेंगे। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931, 5 मार्च 1930, 8 मार्च 1931, 12 मार्च 1930। 21 गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 में हुआ था। 5 मार्च 1931 में हुआ था। गांधी इरविन पैक्ट के नाम से भी जानते हैं, दिल्ली समझौता के नाम से भी इसको जानते हैं। क्या था? आ, तो गांधी इरविन पैक्ट को हम लोग दिल्ली समझौता के नाम से भी जानते हैं। इसमें क्या था? तो इसमें बेसिकली सहमति बनी थी कि जिन जिन फ्रीडम स्ट्रगलर्स को जो आज़ादी के लड़ाई में जिनको जेल में बंद किया गया है उनको छोड़ने के लिए, और भारतीय जो आम भारतीय थे उनको ये राइट्स देने के लिए कि वो अपने घर में नमक बना सकते हैं, क्योंकि नमक पे बहुत ज़्यादा टैक्सेशन था, तो उनको अलाउ किया गया, इंडियन सिटीजन्स को अलाउ किया गया कि या you are allowed to make salt in your own house. And जो फ्रीडम स्ट्रगल के दौरान में जो भी भारतीय नागरिक जो जेल में बंद थे उनको छोड़ने के लिए ये पूरा समझौता हुआ था। तो कब हुआ था? तो 5 मार्च 1931। दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी को ट्रेन से बाहर फेंका गया था? यही वो इंसिडेंट था जिसके बाद गांधी जी के अंदर में भारत को आज़ाद कराने की एक और अलग जगह थी। उसके पहले भी वो दक्षिण अफ्रीका में काम कर रहे थे, अलग अलग आर्टिकल के थ्रू, अलग अलग जो पत्रिकाएं थी उसको छाप के और लोगों तक अपना संदेश पहुंचा रहे थे। बट ये जो इंसिडेंट हुआ था जब उनको ट्रेन से फेंका गया था, यही वो इंसिडेंट था जिसने गांधी जी को पुश किया एक्टिवली पार्टिसिपेट करने के लिए इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। इसके पहले अगर बात किया जाए तो गांधी जी एक्टिवली पार्टिसिपेटेड नहीं थे इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में, बल्कि वो पत्रिकाओं के माध्यम से जो है लोगों में जागरूकता फैलाते थे। लेकिन इसके बाद इस पूरे इंसिडेंट, इस पूरे कार्यक्रम के दौरान, इस पूरे कार्यक्रम के बाद जो है Gandhi ji was actively participated in the Indian freedom struggle. तो इसमें क्वेश्चन है कि दक्षिण अफ्रीका के किस रेलवे स्टेशन पर महात्मा गांधी को ट्रेन से बाहर फेंका गया था? जोहान्सबर्ग, पीटर मारिट्सबर्ग, डरबन या प्रिटोरिया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा पीटर पीटर मारिट्सबर्ग। ये याद रखने वाली चीज है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कभी भी पूछा जा सकता है। तो पीटर मारिट्सबर्ग जो था, पीटर मारिट्सबर्ग रेलवे स्टेशन जो था, वहीं पे गांधी जी को ट्रेन से बाहर फेंका गया था। आगे बढ़ते हैं। और एक चीज है, गांधी जी और उस टाइम दक्षिण अफ्रीका में भी, दक्षिण अफ्रीका के भी एक बहुत बड़े रिवोल्यूशनरी थे, नेल्सन मंडेला उनका नाम था, जो बाद में दक्षिण अफ्रीका की कमान भी जिन्होंने संभाली थी। तो दोनों में बहुत ही ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ भी थी, उसको आप लोग अपने एंड से रिसर्च कर सकते हो। What are the similarities between Mahatma Gandhi and Nelson Mandela, because both are the revolutionary personalities, और दोनों ने अपने देश के लिए बहुत लंबी चौड़ी लड़ाई लड़ी। तो ये आपके एंड से है, आप एक बार इसको गूगल कर लेना, महात्मा गांधी और नेल्सन मंडेला के सिमिलैरिटीज को, क्योंकि एक डायमेंशन वो भी है जहां से क्वेश्चन बन सकता है। तो आप एक बेसिक सिमिलैरिटी, ये आपके लिए बेसिकली एक टास्क होगा कि आप लोग दोनों के दोनों का जो सिमिलैरिटीज था उसको एक बार आप लोग पढ़ो, ठीक है। चंपारण, और एक ये भी है कि दोनों फेमस पर्सनैलिटी कभी आप कभी मिले नहीं थे, कभी मतलब पर्सनली उन दोनों की मीट नहीं हुई थी, लेकिन नेल्सन मंडेला जो है हमेशा गांधी के विचारधाराओं पे चले और गांधी के विचारधाराओं पे ही उन्होंने अपने देश की आज़ादी की भी लड़ाई लड़ी थी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूं कि एक काइंड ऑफ होमवर्क है आपके लिए कि बोथ पर्सनैलिटीज की एक बार सिमिलैरिटीज आप लोग देख लो। चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी पर मुकदमा कहां में चलाया गया था? तो ये मोतिहारी में चलाया गया था, ठीक है। ऑप्शन है पटना, मोतिहारी, बेतिया, इनमें से कोई नहीं, तो मोतिहारी होगा करेक्ट आंसर। चंपारण सत्याग्रह के दौरान गांधी जी पे मोतिहारी से ही मुकदमा चलाया गया था। गांधी जी 1917 में चंपारण की यात्रा की थी। राम राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर, राजेंद्र प्रसाद के अनुरोध पर, राजेंद्र प्रसाद शुक्ल के अनुरोध पर, राम सिंह के अनुरोध पर। तो इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ए, राजकुमार शुक्ल के। राजकुमार शुक्ल ही वो थे जिसके बारे में हम लोगों ने ऊपर में भी क्वेश्चन देखा, कहाँ के निवासी थे वो देखा, और सत्याग्रह के लिए उन्होंने इनवाइट किया था गांधी जी को तिनकठिया के विरोध में। तिनकठिया जो पद्धति अंग्रेजों द्वारा लागू की थी, जिसमें बीस बीस तिहाई जो third part of every twenty land जो था उस पर नील की खेती करने के लिए पुश किया जाता था इंडियंस को, फार्मर्स को, जिसके कारण वो जमीन जो है बंजर होती जा रही थी। तो ये किसने किया था? रामचंद्र राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पर गांधी जी 1917 में चंपारण की यात्रा किए थे। गांधी जी को बापू की उपाधि सुभाष चंद्र बोस ने दी थी। ये क्वेश्चन हर एग्जाम में लगभग पूछा जाता है कि गांधी जी को बापू की भी उपाधि और फादर ऑफ द नेशन की भी उपाधि, ठीक है। यहाँ पे अगर बात करें हम लोग तो फादर ऑफ द नेशन की भी उपाधि जो है वो सुभाष चंद्र बोस ने ही दी थी। आजाद हिंद फौज का गठन किया था सुभाष चंद्र बोस ने आजाद हिंद फौज का गठन किया था और वही वो फेमस पर्सनैलिटी थे जिन्होंने गांधी जी को बापू और फादर ऑफ द नेशन का नाम दिया था। आगे बढ़ते हैं। किस घटना ने गांधी जी को भारत के स्वतंत्रता संग्राम के क्षेत्र में लाकर खड़ा किया था? रॉलेट अधिनियम, जलियांवाला बाग हत्याकांड, आ, उसके बाद है आपका जलियांवाला बाग हत्याकांड, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार अधिनियम, बाल गंगाधर तिलक की मृत्यु। तो इसका मेन कारण था जलियांवाला बाग हत्याकांड। ठीक है साथियों, जलियांवाला बाग इंसिडेंट जो हुआ था जिसमें लोग विरोध कर रहे थे अंग्रेजी हुकूमत का, और ये जलियांवाला बाग एक लोकेशन है अमृतसर में जहां पे ओपन फायर किया गया था नागरिकों के ऊपर, भारतीयों के ऊपर ओपन फायर किया गया था और कई लोगों को जो है एक मतलब ओपन फायर किया गया था एक बंद करके, ठीक है, तो जिसमें बहुत सारी जानें गई थी। जनरल ये डायर के द्वारा कराया गया था, डायर के कमांड पे ये गोलियां चलाई गई थी निहत्थे भारतीय सिटीजन्स के ऊपर जो विरोध कर रहे थे अंग्रेजी हुकूमत का इन अ नॉन वायलेंट वे। ये भी नहीं था कि वो लोग वायलेंट को अपना के, in a non violent way they are, जो अंग्रेजी हुकूमत थे उसके अगेंस्ट में वो लोग अपनी आवाज को बुलंद कर रहे थे और डायर के डायर के कहने पे डायर के कहने पे उनके ऊपर ओपन फायर किया गया था। जलियांवाला बाग हत्याकांड यही था। और इसका बदला किसने लिया था? तो उधम सिंह ने इसका बदला लिया था डायर को गोलियों से भून के। ठीक है, किसने लिया था? तो उधम सिंह ने इसका बदला लिया था। यह भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है कि हु किल्ड डायर, तो ये उधम सिंह ने जो है इसका बदला लिया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये इसका करेक्ट आंसर यही होगा कि किस घटना ने गांधी जी को भारत के स्वतंत्रता संग्राम के क्षेत्र में लाकर खड़ा किया था? तो जलियांवाला बाग हत्याकांड। बहुत ही मार्मिक वो मोमेंट था और बहुत ही ज़्यादा मतलब अंग्रेजी अंग्रेज अंग्रेज़ों का जो शासन था वो बहुत ज़्यादा क्रूर हो चुका था और इसके अगेंस्ट में फिर गांधी जी ने एक्टिवली पार्टिसिपेट करना शुरू किया इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में। ठीक है, उसके बाद हम लोग देख ही रहे हैं चौरी चौरा घटना के समय गांधी जी कहाँ थे? तो चौरी चौरा घटना जो है कब हुई थी हम लोग यहाँ पे देख रहे थे। हम लोग कब हुई थी चौरी चौरा हत्याकांड, चौरी चौरा का इंसिडेंट कब हुआ था? तो यहाँ पे एक क्वेश्चन में हम लोगों ने देखा था चौरी चौरा इंसिडेंट के बारे में, तो उसको पहले हम लोग देख लेते हैं, ठीक है ना, उसके बाद उस क्वेश्चन को हम लोग कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे गांधी जी ने चौरी चौरा के होने के बाद ही उसको अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी। देखो यहाँ पे क्वेश्चन था कि किस घटना के बाद गांधी जी ने असहयोग आंदोलन, तो कौन सा आंदोलन चल रहा था उस दौरान जब चौरी चौरा कांड हुआ तो कौन सा आंदोलन चल रहा था? तो असहयोग आंदोलन यानी कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चल रहा था उस दौरान। कौन सा मूवमेंट चल रहा था? तो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट यानी कि असहयोग आंदोलन चल रहा था चौरी चौरा कांड के समय। और चौरी चौरा कांड के बाद ही गांधी ने, गांधी जी ने जो है असहयोग आंदोलन को अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी। इसके बाद जो है चौरी चौरा कांड के बाद जो है गांधी जी ने ही कई फ्रीडम फाइटर्स को जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल में एक्टिवली पार्टिसिपेटेड थे आ, उन आ, उनको जो है जेल करवाया, उनको फिर लाइफ सेंटेंस हुआ, कईयों को डेथ सेंटेंस हुआ। तो चौरी चौरा हत्या, चौरी चौरा कांड में जितने मतलब लगभग जितने भी जो स्वतंत्रता सेनानी थे उनको लाइफ सेंटेंस और डेथ सेंटेंस और कई को जो है लॉन्ग टर्म का प्रिजन भी हुआ था। तो उसको हिमालय जैसी भूल बताई थी गांधी जी ने। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, एक बार हम लोग इसको देख लेते हैं कि चौरी चौरा घटना के समय गांधी जी कहाँ थे? तो चौरी चौरा घटना के समय गांधी जी बारदोली में थे। गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। गांधी इरविन समझौता के बारे में हम लोगों ने बात कर लिया था ऑलरेडी कि इसमें क्या था कि इरविन इस चीज के लिए मान चुका था कि जो भी इंडियन फ्रीडम फाइटर्स हैं, जो एक्टिवली पार्टिसिपेटेड है, जो जेलों में बंद है, उनको छोड़ने के लिए और जो भारतीय नागरिक है वो अपने घर में नमक बना सकते हैं। ये बेसिकली पैक्ट था जिसको हम लोग दिल्ली समझौता भी कहते हैं, गांधी इरविन समझौता भी कहते हैं, गांधी इरविन पैक्ट भी कहते हैं। तो गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित था, क्वेश्चन पूछा जा रहा है। भारत छोड़ो आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, असहयोग आंदोलन या रॉलेट आंदोलन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी कि civil disobedience movement. Civil disobedience movement के बारे में हम लोग पहले ही क्वेश्चन नंबर टू में ही पढ़ चुके हैं कि इसमें जो अंग्रेजी लॉ था, जो भी अंग्रेजी कानून था, उसको in a non violent way उसको हम लोग उसका विरोध कर रहे थे। ठीक है, यही था बेसिकली सिविल डिसोबियंस मूवमेंट या सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो गांधी इरविन समझौता किससे संबंधित है? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, moving on to the next question. Gandhi ji को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? देखो वो उसी टाइम मैंने कर लिया था कि गांधी जी को सर्वप्रथम बापू किसने कहा था, तो सुभाष चंद्र बोस। और सर्वप्रथम फादर ऑफ द नेशन की उपाधि किसने दी थी, तो सुभाष चंद्र बोस। तो यहाँ पे वही पूछा जा रहा है कि गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता यानी कि फादर ऑफ द नेशन किसने कहा था? गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता किसने कहा था? तो इसका भी करेक्ट आंसर क्या होगा? सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। गांधी महात्मा गांधी की हत्या कब हुई थी? तो 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी की हत्या हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो गांधी जी जो है वो प्रथम गोलमेज सम्मेलन में नहीं, तृतीय में भी नहीं, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। कहाँ हुआ था? लंदन में हुआ था। ये गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो अगर हम लोग हर डायमेंशन में चर्चा करें तो इसके बारे में भी कर लेते हैं। तो गांधी जी एकमात्र किस गोलमेज सम्मेलन, गोलमेज सम्मेलन क्या हुआ? तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस। ठीक है, राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस, ठीक है, ये राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था जिसमें गांधी जी पार्टिसिपेट किए थे। ये सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस था जिसमें गांधी जी पार्टिसिपेट किए थे, तो ये द्वितीय था। 1931 में हुआ था लंदन में, ठीक है, 1931 में हुआ था, लंदन में हुआ था। और ये किसके लिए था? ये था आपके इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स में सुधार के लिए, ठीक है, रिफॉर्म्स के लिए, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स। अगर ये क्वेश्चन भी आ जाए तो इससे भी हम लोग नहीं चूकेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसकी चर्चा आज हम लोग ये टेस्ट नंबर फोर में कर रहे हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री से बहुत क्वेश्चंस आते हैं और ज्यादातर क्वेश्चन जो है आपके gandhi era यानी कि गांधी युग से आते हैं। तो ये जितने भी क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे किया, हम लोगों ने यहाँ पे देखा है, all are very important for the examination point of view. और साथ ही साथ आपको ये भी बता दें कि हमारे Student Saathi ऐप पे रेगुलर टेस्ट सीरीज चल रहा है जो कि लाइव है, NCERT based completely test series है। उसके बाद एनसीईआरटी बेस्ड टेस्ट सीरीज तो चल ही रहा है हमारे ऐप पे, और साथ ही साथ बिहार स्पेशल कोर्स भी हमारे ऐप पे लाइव है जो कि बिल्कुल फ्री है। बिहार स्पेशल कोर्स बिल्कुल फ्री है जिसको आप लोग जाके आराम से पूरा कंटेंट आप लोग एक्सेस कर सकते हो। वीडियो भी है, PDF नोट्स भी है, ठीक है। तो गांधी जी किस गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे? तो गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लिए थे। कहाँ हुआ था? लंदन में हुआ था। कब हुआ था? 1931 में हुआ था। क्यों हुआ था? तो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स के लिए हुआ था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आशा करते हैं पूरा सेशन आपको अच्छा लगा होगा। सेशन लगा अगर, अगर अच्छा लगा होगा तो प्लीज इसको अपने फ्रेंड्स के साथ अपने ग्रुप्स में शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल के साथ जुड़िएगा, क्योंकि अभी और भी आ, अभी और भी अच्छे अच्छे कंटेंट हम लोग अपने चैनल पे रेगुलर पॉइंट ऑफ व्यू से ला रहे हैं ला रहे हैं और लाते रहेंगे। और हमारे ऐप पे भी बहुत सारे free courses and paid courses live है जो कि आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ही बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है and it will play a very effective effective role in the preparation of your examination. तो उस आ, उन सारे कंटेंट को भी आप हमारे Student Saathi ऐप पे जाके एक्सेस कर सकते हो। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु कौन थे? मदन मोहन मालवीय, बाल गंगाधर तिलक, लाल ला, लाला लाजपत राय या गोपाल कृष्ण गोखले? गोपाल कृष्ण गोखले जो थे महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे। गोपाल कृष्ण गोखले कौन थे? ये भी क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछा जा चुका है। गोपाल कृष्ण गोखले महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु थे, यानी कि पॉलिटिकल गुरु थे, ठीक है। दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय की थी? देखो ये क्वेश्चन आ ही गया दांडी यात्रा से रिलेटेड, जो हमने कहा था। दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय की थी? आ, नमक कानून का विरोध किया था, ठीक है। दांडी यात्रा नमक, जो मैंने क्वेश्चन नंबर वन में ही हम लोग ने डिस्कस किया था, सॉल्ट लॉस के अगेंस्ट में था, क्योंकि नमक पे बहुत हेवी टैक्सेस जो है अंग्रेजी हुकूमत, अंग्रेजी गवर्नमेंट द्वारा लगा दिया गया था। तो दांडी यात्रा में गांधी जी ने कितनी दूरी तय करके नमक कानून का विरोध किया था? 248 किलोमीटर। कितने दिन चला था? तो 24 दिन तक गांधी जी पैदल चले थे। कहां से कहां तक? साबरमती से। देखो मैं रिकॉल करवा दे रहा हूं, 24 दिन तक ये पूरा यात्रा चला था। कहां से कहां तक चला था? तो साबरमती से दांडी तक चला था और इसमें नमक कानून के विरोध में था। कितना किलोमीटर गांधी जी कितने किलोमीटर की दूरी तय की थी? तो कहीं कहीं पे जो है मैंने उसी टाइम बोला था 385 किलोमीटर्स भी आपको दिखेगा, ठीक है। यहां पे ऑप्शन में 388 किलोमीटर है तो इसको हम लोग सही मानते हैं यहाँ पे, ठीक है। 388 किलोमीटर की दूरी गांधी जी ने तय की थी 24 दिनों में। महात्मा गांधी ने हिंद स्वराज की रचना कब की थी? जब वे इंग्लैंड से भारत यात्रा कर रहे थे, साबरमती आश्रम में थे, इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका यात्रा कर रहे थे या चंपारण आंदोलन का नेतृत्व कर रहे थे। क्वेश्चन नंबर 34 में आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर 34 का, जब वो इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका का यात्रा कर रहे थे तब गांधी जी ने हिंद स्वराज की रचना की थी। हिंद स्वराज की रचना गांधी जी ने की थी कब? जब वो इंग्लैंड से दक्षिण अफ्रीका की यात्रा कर रहे थे, थे तब, ठीक है। दांडी गुजरात में किस जिले में स्थित है? खेड़ा, दहोद, अमरेली, नौसाड़ी। इसका करेक्ट आंसर शायद नौसाड़ी होगा, नौसाड़ी ही होगा इसका करेक्ट आंसर। दांडी जो है गुजरात के नौसाड़ी डिस्ट्रिक्ट, नौसाड़ी जिले में स्थित है। गांधी जी की आत्मकथा का नाम क्या है? गांधी जी की आत्मकथा का, गांधी जी कितने सहयोगियों के साथ दांडी की यात्रा की थी? सबसे पहले ये भी एक बार देख लेते हैं, उसके बाद हम लोग 36 क्वेश्चन पे चलेंगे। तो क्वेश्चन है कि गांधी जी कितने सहयोगियों के साथ दांडी की यात्रा किए थे? अकेले तो नहीं किए थे, बहुत सारे सहयोगी भी थे जो उनके साथ चले थे नमक कानून के विरोध में। तो बहत्तर, अठहत्तर, इकहत्तर, छिहत्तर, सेवेंटी एट थे, अठहत्तर लोग थे टोटल जो गांधी जी के साथ दांडी की यात्रा उन्होंने गांधी जी के साथ साथ किया था। अब आते ये वाला क्वेश्चन छूट रहा था, गांधी जी की आत्मकथा का नाम क्या है? सत्य के साथ मेरा प्रयोग, एक्सपेरिमेंट विद माय ट्रूथ, दोनों तो एक ही है, ठीक है। सत्य के साथ मेरा प्रयोग हिंदी में है and experiment with my truth English में है। तो बी ए सी है नवजीवन, और ऑप्शन आपसे पूछा जा रहा है डी में बी और सी दोनों, तो इसका करेक्ट आंसर होगा 36 का, 36 का करेक्ट आंसर क्या होगा साथियों? ये आप लोगों के लिए छोड़ देते हैं, इसका करेक्ट आंसर आप बताइएगा। दोनों आपके लिए देखो क्वेश्चन इंप्रोवाइज कैसे किया जाता है, ये क्वेश्चन इसलिए मैं आपके सामने छोड़ रहा हूं कि एक छोटा सा आप लोग रिसर्च भी कर लोगे, और एक नेल्सन मंडेला और गांधी जी के बारे में सिमिलैरिटीज का भी। देखो यहाँ पे क्वेश्चन को कैसे इंप्रोवाइज किया गया। ये क्वेश्चन इसीलिए मैंने लास्ट में रखा डिस्कस करने के लिए कि गांधी जी की आत्मकथा का नाम क्या था, तो सत्य के साथ मेरा प्रयोग और एक्सपेरिमेंट विद माई ट्रूथ। अगर हम लोग इसको ऐसे ही देख लेंगे, क्वेश्चन में हम लोग ऑप्शन पढ़ेंगे स्किप कर जाएंगे तो बहुत चीज जो है मिस हो जाएगा, जबकि दोनों एक ही है। हिंदी में अगर बात करें तो सत्य के साथ मेरा प्रयोग, और इंग्लिश अगर सेम बुक के बारे में बात करें तो एक्सपेरिमेंट विद माई ट्रूथ। और डी ऑप्शन जो है बी और सी दोनों है, बी और ई लगभग यहाँ पे सिमिलर हो चुका है, सी आपका है नवजीवन। तो इसका करेक्ट आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर यहां तक वीडियो के पहुंच गए हैं तो डेफिनेटली फॉर श्योर आप लोग प्लीज इसका करेक्ट आंसर बताइए। वीडियो के लास्ट में अगर यहां तक आप लोग पहुंच चुके हैं तो इसका करेक्ट आंसर नीचे कमेंट कीजिए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। A B C D, D है आपका बी और सी दोनों, एक आपका नवजीवन भी है, ठीक है। तो ये था पूरा कंटेंट गांधी एरा से रिलेटेड। आशा करते हैं आपको पूरा कंटेंट पसंद आया हो, पूरा क्वेश्चंस का जो कलेक्शन है हमारा वो भी आपको पसंद आया हो गांधी एरा से रिलेटेड, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट था ये इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल के लिए। और मॉडर्न हिस्ट्री ऑफ इंडिया से भी अगर बात किया जाए, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन हिस्ट्री में एंशिएंट मॉडर्न मेडाइवल को देखें तो मॉडर्न से ही आते हैं। कोई भी एग्जाम हो, भले बीपीएससी हो, Bihar SSC हो या सेंट्रल गवर्नमेंट की कोई भी वैकेंसी हो, इसमें मॉडर्न हिस्ट्री से ही ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं और उसमें गांधी युग से ही ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं मॉडर्न हिस्ट्री में। तो इसीलिए हम लोगों ने यहाँ पे ये पूरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन आपके लिए लेकर आए और साथ ही साथ हर एक डायमेंशन पे हम लोगों ने डिस्कशन भी किया। वीडियो कैसा लगा ये भी कमेंट जरूर कीजिएगा और हमें बताइए, ताकि हम लोग आगे और भी अच्छे अच्छे कंटेंट आपके लिए ला सकें। डिस्क्रिप्शन में हमारे Student Saathi ऐप का लिंक है, जहां पे बिहार का पूरा कोर्स फ्री ऑफ कॉस्ट है और साथ ही साथ एनसीईआरटी बेस्ड टेस्ट सीरीज चल रहा है। और अगर आपको कोई भी बुक्स या स्टडी मटेरियल्स मंगवाना है तो आप हमें हमारे कॉन्टैक्ट नंबर के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हो या किताब वाले ऐप के थ्रू वहां से भी ऑर्डर कर सकते हो। तो thanks for watching this entire video and all the very best for the upcoming examination. जो सुपर टेट दे रहे हैं, जो लोग Bihar SSC का मेंस दे रहे हैं, या जो लोग बीपीएससी उनहत्तरवीं का तैयारी कर रहे हैं, या जो लोग किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको all the very best. Thank you so much.